Hello guys are welcome to channel and आज के video में हम डिस्कस करने वाले हैं unit weight के बारे में कि unit weight kya hota hai, कैसे निकाला जाता है unit weight और unit weight site पे इस स्टील फिक्सिंग टाइम क्यों important होता है, क्या इसका रोल होता है unit weight का। तो आज के video में हम डिटेल में जानेंगे unit weight के बारे में, उसके फार्मूले के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि video को पूरा एंड तक देखते रहिए। हमारे चैनल पे civil engineering से रिलेटेड पूरी जानकारी मिलती रहती है एज ए site पे जो जो भी वर्क होता है। तो यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बात करते हैं unit weight के बारे में। तो unit weight इसलिए निकालना important होता है क्योंकि unit weight यदि हमें पता होता है कि सपोज़ कि सिक्स एम एम का यदि स्टील है, बार है, तो उसका unit weight कितना होता है, यदि हमको ये पता हो जाता है तो हम चाहे कितना हो भी सिक्स एम एम का बार लगे, स्टील लगे उस site पे, उस स्ट्रक्चर पे, तो हम इजीली पता कर सकते हैं कि उस स्टील का कितना वज़न होता है। वज़न इसलिए निकाला जाता है क्योंकि स्टील फिक्सिंग का एक रेट होता है जो ठेकेदार को दिया जाता है और कंपनी को भी उसी उससे थोड़ा सा अधिक रेट मिलता है। तो ये प्रोसेस होता है, इसलिए ये important होता है। और लोड का भी मेजर होता है कि इतना unit weight का स्टील फिक्स हो गया, स्टील इस स्ट्रक्चर में लग गया तो उसके खुद का लोड इतना हो गया। और जो जिस काम के लिए स्ट्रक्चर बन रहा है, सपोज़ आर ओ बी है या मेजर ब्रिज है, तो उस स्ट्रक्चर के लिए कौन सा काम हो रहा है, जैसे कि आर ओ बी है, रेल ओवर ब्रिज, तो उस पर कौन कौन से व्हीकल पास होंगे, वो उसका लोड कितना होगा। तो इसलिए ये चीज़ें important होती है unit weight का। और unit weight से इजली एक जो विलिंग इंजीनियर का काम होता है वो भी इजली हो जाता है, और जो पैसे देने की बात होती है ठेकेदार को वो भी इजली होता है। तो ये एक रोल होता है unit weight का। अब हम बात कर लेते हैं कि unit weight कैसे निकाला जाता है। तो unit weight निकालने का बेसिक
formula होता है D square by one sixty two.
यहाँ पे डी डाया है, बार का डाया है या स्टील बोलते हैं इसको, रेनफोर्समेंट रेनफोर्समेंट बोलते हैं। तो इसका बेसिक इंग्लिश का नाम है रेनफोर्समेंट, बट ईजिली हम यूज कर सकते हैं स्टील बार। तो इसका बेसिक formula
का बेसिक formula होता है डी स्क्वायर बाई टू और इसी का यूज करके हम unit weight निकाल सकते हैं किसी भी डाया।
सपोज सिक्स एम एम का जो बार है उसका unit weight निकालना होता है तो इस formula का यूज करेंगे डी स्क्वायर बाई टू। तो डी इसका dia point zero six M M है, तो पॉइंट जीरो सिक्स का स्क्वायर करेंगे और divided by one sixty two कर देंगे तो इसका unit weight आ जाएगा कि पर unit मीन्स कि एक मीटर सिक्स एम एम के बार का कितना वेट होगा और वो केजी में आ जाएगा। तो ये एक बेसिक formula होता है unit weight निकालने का। सो, इसी फार्मूले का यूज करके आप किसी भी डाया के रेनफोर्समेंट का unit weight निकाल सकते हैं। सपोज कि मान लीजिए thirty two M M dia bar का unit weight निकालना होता है तो thirty two into thirty two divided by one sixty two हम करेंगे तो इसका unit weight आता है सिक्स पॉइंट थ्री टू ज़ीरो। तो ये unit weight निकालने का formula होता है और इसलिए unit weight निकालना बहुत ही important होता है। I hope कि आपको इस video से जानकारी कुछ अच्छा मिला। यदि आपको ये जानकारी अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।